दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने ऐलान किया है कि गुजरात में आप सरकार आई तो हर साल 15 लाख लोगों को नौकरी देंगे। इतना ही नहीं, उन्होंने हर युवा के लिए रोजगार का भी वादा किया है। गुजरात में इस साल के अंत में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर आम आदमी पार्टी अपने प्रचार प्रसार में जुट गई है। गुजरात में पार्टी को मजबूत करने के लिए दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल और उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया गुजरात के दो दिवसीय दौरे पर आए हुए हैं। वहीं अरविंद केजरीवाल ने भावनगर की रैली में रोजगार को लेकर भर्ती कैलेंडर पढ़कर सुनाया। उन्होंने कहा कि दिसंबर में सरकार बनेगी, फरवरी में अप्रैल में नतीजे आने के बाद सबकी पोस्टिंग हो जाएगी। वहीं मई में टीटी एक और टीटी दो की परीक्षा कराई जाएगी। टेट की परीक्षा भी मई में ही कराई जाएगी।
हमने दिल्ली में एक वर्ल्ड क्लास मॉडल दिया। जैसे शिक्षा और स्वास्थ्य में पूरी दुनिया आज दिल्ली की तरफ देख रही है कि कितने शानदार स्कूल बना दिए, अस्पताल, मोहल्ला क्लिनिक। अब ट्रांसपोर्ट के सेक्टर में दिल्ली को पूरे दुनिया का मॉडल बनाना है। हमें उनसे सीखना भी है। दुनिया के बहुत सारे ऐसे देश हैं जहां पे ट्रांसपोर्ट का बहुत मॉडर्न सिस्टम्स हैं, उन सारे सिस्टम्स को अपनाएंगे और दिल्ली को दुनिया का सबसे बढ़िया मॉडल ट्रांसपोर्ट का मॉडल के रूप में प्रस्तुत करेंगे, सारी सुविधाओं के साथ, सबके साथ। कल 11 महिला, महिलाओं को बस ड्राइवर की जिम्मेदारी दी गई। उन सभी बहनों को मैं बधाई देता हूं और मुझे बड़ी खुशी है आने वाले समय में अगले कुछ महीनों में 200 और महिलाओं को बस ड्राइवर की जिम्मेदारी दी जाएगी। अब महिलाएं पुरुषों के साथ कंधे से कंधा मिला के दिल्ली की प्रगति, दिल्ली के विकास में काम कर रही हैं। उन सबको मैं बधाई देता हूं।
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ रायबरेली पहुंचे हैं, जहां फिरोज गांधी डिग्री कॉलेज पर बनाए गए हेलीपैड पर सीएम का हेलीकॉप्टर उतरा और वहां से नेहरू नगर क्रॉसिंग पर बनी बेनी माधव की मूर्ति स्थल पर पहुंचकर राणा बेनी माधव की मूर्ति पर पुष्प अर्पित किए और कहा कि मां भारती के अमर सपूत, अवध के गौरव, अपने अतुल्य बलिदान से जन जन के हृदय में स्वाधीनता की ज्योति प्रज्वलित करने वाले राणा बेनी माधव बख्श सिंह की जयंती पर उन्हें विनम्र श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। मां भारती की आराधना में समर्पित रहा आपका त्यागमय जीवन हम सभी के लिए महान प्रेरणा है। तो वहीं इसके बाद तय कार्यक्रम के तहत सीएम योगी वहां से रवाना हो गए।
चुनाव में मुफ्त सुविधाओं का वायदा करने वाली राजनीतिक पार्टियों की मान्यता रद्द करने की मांग वाली अश्विनी उपाध्याय के अर्जी पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हो रही। सुप्रीम कोर्ट और केंद्र सरकार दोनों ने मुफ्तखोरी की घोषणाओं पर चिंता जाहिर करते हुए इस पर लगाम लगाए जाने की जरूरत की बात कही है। सुप्रीम कोर्ट आज रेवड़ी कल्चर की परिभाषा और दिशा निर्देश तय करने के लिए विशेषज्ञ समिति गठित कर चुकी है और आदेश आज जारी कर सकती है। कोर्ट ने कहा था कि जनता की भलाई के लिए लाई जाने वाली योजनाओं को अर्थव्यवस्था को हो रहे नुकसान के बीच संतुलन कायम करने की जरूरत है। इसके लिए कोर्ट ने एक एक्सपर्ट कमेटी के गठन का सुझाव दिया था। वहीं दूसरी तरफ आम आदमी पार्टी, डीएमके, वाईएसआर कांग्रेस जैसी पार्टियों ने मुफ्त सुविधाओं के बचाव में अर्जी दायर की है।